ओ महन परमेश्वर्दाजी, लंबे अन्मान मन्दीर, दक्षिन गुजराथ भारत साधू समाज नो महामंत्री पहरत जी अब साधू समाज की ओर से क्या कहोगए आशाराम जी बापु को 25 तारिक को फैस लाया बापु को आजी वन कारावास की सजा हो गई क्या कहोगए बापुना कारावासनी सजाताई आएक सड यंत्रा छे राजकारण, पाद्रियो अना आवा राक्षा स्लोकोनू सड यंत्रा छे डीजी वनजारा अना एक जर्शायवे किदू के जेनी साते जे बलातकारी पीडिता से यहने कोई पन एफाई आर मा बलातकार नो केस नती यहने एम नती कि दुख मारो बलातकार थयो शे एफाई आर रिपोर्ट मा मेडिकल रिपोर्ट मा पन यहनू सील अकबंद आईवो शे यह पन एने कोई जिगिया यह बलातकार थयो नती अन बारत साधु समाज ना तरप ती हुँ बापु ना भक्तो न आ देश ना नागरिको न ये संदेश आपूशु के आवा संतो न प्रताण न थशे आवा संत जो पुर्थवी पर नहीं होए तो आ दुनिया बड़ी न मरी जशे परमाणु बम अन परियावरण अन आ कुद्रत कोपाई मान थाई आधी तोपाण न भुकम थी आ दुनिया नास थी जशे आ दुनिया नास न सर्व नास थी जो बचूँ होए अन आ लोको न आ भारत ना देश ना नागरिको न जो आ आपकुद्रती आपती थी परमाणु बम थी विश्वयु थी जो बचू करो ने हमने जल्दी थी जल्दी बाहर लाओ फसाएगा कौन शड़ी अंतर करेगा आसा राम जी बापु के विशय में एक बोला नंजी ने कहा कि मेरे कुछ बोलापन में रख करके लालच दे करके और मेरे कुछ फसा करके मेरे से इसा ब्यान दिलाया तो मैं जहल में से को बोला कि आप जो मेरे जंता भक्त जो मेरे को डंड देंगे वो डंड मुझे स्विकार है लेकिन मैं ये स्विकार करता हूं कि मुझे फसा करके बोलापन में रुस्वत दे करके बापु के विरुद मेरे को ये ब्यान दिलाया है तो ये सड्यंत्र कुछ पत्रकार लोग कु जैसे सूर्य सोडा कडाये खिलता है, वईसे बापू की कीरती, बापू की ख्याती और लोगों का स्नेह देख करके, ये राक्षास लोगों के दिल में जलन होई। और ये जलन के कारण बापू को फसाया है, बाकी बापू मेरा गुर्देव निर्दोस है। कि संसमाज की वहर से क्या मांग करोगे आप संसमाज की तरफ से हम इंग करते हैं कि सारे संतों बापू के सारे भग बगवान से प्रात्ना करें कि हमारे बापू जल्दी से जल्दी बाहर आवे और निर्दो छूट करके आवे कि माराज जी ने बताया कि बापू बिल्कुल निर्दो से उनको फसाया गया है और माराज जी संसमाज की वर से यही मांग कर रहे है कि जल से जलासा राम जी बापू को रिया किया जाए के मेरा मिन अंजनी के साथ निले श्टक कर सूरत सहर से रफ्तार निउज